वाले dust of snow के बारे में जिसे लिखने वाले शक्स का नाम है robot frost, भाई ये जो बंदा है ना robot frost, ये तुम्हें हर जगा मिलेगा 9th में मिला था, road not taken वाले में ठीक है, 10th में भी है, और फिर तुम्हें 11th में मिलेगा, 12th में मिलेगा मतलब ये बंदा तुम्हें पीछा नहीं छोड़ेगा जब तक तुम परले के पास नहीं हो जाते हैं, समझे खैरियर ये आर्ट लाइन की छोटी सी पोएम है, चलो जारा है इस आर्ट लाइन को खतम करते हैं उसके बाद मैं अपना opinion देता हूं भाई ये पोएम लिखने का बस एक ही मक्षद था कि जो भी तुमने अंदविस्वास को मान रखा न वो सम निकाल दो, ठीक है क्योंकि ये सारे का सारे अंदविस्वास है बिल्ले ने रास्ता गार दिया, कौवा मेरे सामने चलाया मतलब क्या ही करोगे, कुछ तो आजीब अंदविस्वास पालते है सम्मी कपत्ता तोर के जेब में रख ले आ, आज पास हो जाएगा भाई मतलब ऐससे अंदर विस्वास पालोगे तुम लोग है तो चलो इस पोएम को शुरू करते हैं, जो हमारे पोएट है रोबोट फ्रॉस्ट ठीक है उनका भाई मूर्ड रख दम खराब था, इत्ता खराब था लगए अगर सामने आ जाओ तो भाई फार देंगे ऐसा लगा था जिसे ब्रेक अप हो गया हो ठीक है तो वह फाई एक पेर के नीचे से जा रहे थे के हैम लोग ट्री नाम का पेर है ठीक है उसके नीचे से वह जा रहे थे और उसके उपर हैम लोग ट्री के उपर एक कौवा बैठा हुआ था और वह कौवे ने बहाई एक dust of snow गिराया dust of snow का मतलब यार धूल मिट्टी नहीं गिरा ही मतलब कि यार जो snow होता है ना ठीक है उसके बस छोटा सा particle थोड़ा सा गिरा दिया उनके coat पे और इन से बस ये गिराने के वज़े से ना उनका पुरा mood change हो जाता है उनका mood था ना जो mood खराब था वह एकदम change हो जाता और वह बताते हैं कि अब आये का जो वक्त था मेरा यानि कि जो आये का दिन जो बरवाद होने वारा था उससे मैं बच गया भाई क्यूंकि देखो अगर उनका mood खराब होता तो वह उनी के बारे में सोचते रहते उसी चीज का जो mood था वह खराब ही था अच्छा भी तो हो सकता था ना तो देखो वाई यहां पर जो इन्होंने यूज किया ना वर्ड हमलोक ट्री जो कि एक जहरीला पेर होता है ठीक है और क्रो जो काला कौवा यह दोनों ही वर्ड जो इन्होंने यूज किया ना इससे हमें यह पता किसी चीज को लेकर चिंता में होंगे ठीक है तो भाई इस आर्ट लाइन की छोटी सी पोएम से हमें बस यही पता चल रहा है कि कोई भी अंध्विश्वास दिनाम की चीज होती है वह खराब नहीं होती अब बिली ने रास्ता काड़ दिया तो क्या भाई तुमारे दिन खर कर रहे थे और उपर से क्रोन के ऊपर बैठा हुआ था ठीक है लेकिन ऐसा नहीं होता है ठीक है हम लोग ने अपने माइंड को ऐसा बना लिया ना कि अगर बिली दिग गई इसका मतला बास्तों दिन खराब जाएगा ही जाएगा और अगर काला काववे ने हमारे पोएट का मूड बदल दिया हो सकता तुम्हारा भी मूड बदल जाए और मैं अपना प्रेस्नल एक्स्पियेंस बताऊ ना भाई तो जब जब बिली रास्ता कारती है मेरे साथ अच्छा ही होता है ठीक है तो बस यहीं पर तुम्हारा आज का यह पोएम जो है यह खतम होता है डस्ट लास्ट आ रहा है और फिर बढबलू यह किया इसका मतलब एह इद्ई चाहिए राइमिक है डिक और निची डिक है किया first line w start है फिर second line में देखो third line sorry देखो फिर w second line में e last में तो देखो fourth line में भी tree का e last में बन्सकिन राइमी मतलब यार lab एठा रहा है समझा रहा है और एक मैं तुम्हें alliteration के बारे बता देना चाहता हूं alliteration मतलब यार कोई भी दो वर्ट ना जब Same Later से Start होना तो उसी को Alliteration कहते है ठीक है जैसे कि सेव्ड सम यहां पर एक एक जाम पहले है सेव्ड सम यह तुम्हारा एलिट्रेशन है ठीक है बस यार और कुछ खास नहीं है चलो तो तुम्हार आज का चैप्टर यहें पर खतम होता है वीडियो चला हो तो वीडियो को लाइप ठोक दो ठीक है और भाई का चैनल पर खततो है तुम्हार उलिग मझा भाई मुदद मेव endorse लिएकon